नमस्कार, ATOZDISHES Usha korjani में आप सबका स्वागत है। आज इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ मसाले वाली तड़के वाली छाछ। अब ये तड़का छाछ है ना, आपको पीने में इतना मज़ा आ जाएगा ना। और अभी गर्मियाँ शुरू हो गई है तो खाने के समय ना, दोपहर के खाने के समय तो ख़ास करके हमें ऐसा लगता है कि ठंडी ठंडी छाछ पिए। और ये छाछ बनाकर पीकर आपको इतना मज़ा आ जाएगा, बनाने में भी आसान है। उसके लिए एक बर्तन ले ले, इसमें आपको डाल देना है दो कप दही। ये घर की जमाई हुई बढ़िया सी दही है, आप चाहे तो मार्केट के भी ले सकते हैं। ये दो कप जितनी मैंने एक बड़े से बर्तन में डाल दी है। अब इसे हम ब्लेंडर की मदद से अच्छे से मिक्स कर लेंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं थोड़ा सा ऐसे ब्लेंड कर लेना, तो ये दही देखिए इस तरह से स्मूथ हो गई है। अब इसके अंदर मैं डाल रही हूँ दो ग्लास पानी। पानी डालने के बाद इसे हम फिर से ब्लेंडर एक बार चला लेंगे इसके अंदर। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं अच्छे से मैंने चला लिया है ब्लेंडर को। अब इसे हमें हटा लेना है। अब इसके अंदर मैं डाल रही हूँ स्वाद के अनुसार नमक, इसी के साथ काला नमक भी डाल दीजिए थोड़ा सा, एक चौथाई चम्मच काली मिर्ची पाउडर, आधी छोटी चम्मच भुना ज़ीरा पाउडर, एक चौथाई चम्मच लाल मिर्च पाउडर। और अब फिर से हम एक बार ब्लेंडर को चला लेंगे। इस तरह से करने के बाद अब यहाँ पर हम तड़के वाली छाछ बना रहे हैं ना, तो गैस को ऑन करके एक तड़का पैन रख दें। इसमें डालना बिल्कुल थोड़ा सा तेल, एक चौथाई चम्मच जितना ही तेल डालना, उससे ज़्यादा नहीं। थोड़ा सा जीरा, थोड़ी सी हींग और जीरे को चटकने तक आपको तड़के को इस तरह से ही रखना है। जैसे जीरा चटकना शुरू हो जाए, ये तड़का आपको छाछ के अंदर डाल देना और तुरंत ही ढक देना है ताकि अंदर ही अंदर अच्छे से फ्लेवर चले जाए। पाँच से दस मिनट के बाद ढक्कन को हटा ले और ये आपकी बढ़िया सी तड़के वाली छाछ बनकर तैयार है। और अब देखिए वो जो छाछ है ना, वो ठंडी ठंडी ना हो तो मज़ा नहीं आता है, तो थोड़े से बर्फ़ के टुकड़े डाल दे और थोड़े से धनिया के पत्ते और इसे अच्छे से मिक्स कर ले। खाने के साथ इसे बढ़िया से आप पिए, आपको मज़ा ही आ जाएगा। बस अच्छे से ग्लास ले ले, उसके अंदर ये ठंडी ठंडी छाछ डाले और खाने के साथ इसे बढ़िया से पिए। और जैसे कि मैंने आपको बताया कि अगर थोड़ा सा भी तेल अगर आपने ज़्यादा डाल दिया ना, तो छाछ के ऊपर पूरा तेल तेल आ जाएगा। तड़के वाली छाछ है, इसका मतलब ये नहीं कि तेल ज़्यादा डालना है, बिल्कुल नाम के बराबर तेल डालना। तैयार है ये बढ़िया सी tadke wali masala chaas। आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिए, घर में बच्चे हो या बड़े सभी इसे पीना पसंद करेंगे। और जाते जाते चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। आज के लिए बस इतना ही। Thank you for watching.